So hello guys, hello everyone, स्वागत है आप सभी का एक और बार मेरे चैनल पे। दोस्तों, दो दिन पहले गाना रिलीज हुआ, हे widda widda रे chengiz widda रे, हे widda widda रे chengiz widda रे। इंटरनेट पे बवाल मचा दिया, बवाल बवाल। आईएमडीबी पे टॉप ट्रेंड कर रहा है, एकदम टॉप पे ट्रेंड कर रहा है chengiz. भाई माँ कसम बोलता हूँ, आज एक Bengali होके इतना प्राउड फील हो रहा है ना, क्या ही बताऊं। ये काम सिर्फ Bengali film industry में एक ही बंदा कर सकता था और उसने ही किया है, जिसका नाम है jeet. भाई ने दिखा दिया भाई, करके दिखा दिया, करके दिखा दिया। अल्टीमेट, अल्टीमेट। उस बंदे का स्वैग देखना भाई, मूवी ज़रूर देखना, ठीक है, मूवी ज़रूर देखना। मतलब Bengali film industry का किंग बोलते हैं उसे हम। और Bengali film industry bollywood से भी पुरानी फिल्म इंडस्ट्री है, लेकिन ये बहुत पीछे थी, लेकिन अब सामने आ रहा है। और ऐसा आया भाई, ऐसा आया, दिल खुश हो गया, दिल खुश हो गया। मैं दावे के साथ कह सकता हूं, जिस तरीके से chengiz का हाइप एक गाने के साथ इतना बढ़ गया, मैं दावे के साथ कह सकता हूं इसका बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 200 करोड़ तो होगा ही होगा। और ये Bengali film industry में एक ऐतिहासिक पल होगा कि फर्स्ट कोई Bengali film, फर्स्ट Bengali film जो 100 करोड़ नहीं बल्कि 200 करोड़ का आंकड़ा पार करेगा। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं, क्योंकि एक गाने, एक गाने से अगर इतना हाइप मिल सकता है, एक गाना अगर इतना बवाल मचा सकता है, तो जब मूवी रिलीज होगा तो क्या होगा। फॉरेनर्स लोग यार chengiz की तारीफ कर रहे हैं यार, फॉरेनर्स कितने भी रि-, रिएक्शन वाले यूट्यूबर्स हैं, सब chengiz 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 और chengiz, और कोई टॉपिक ही नहीं है अभी, सिर्फ chengiz. किसी का भाई किसी का जान के साथ क्लैश करने वाला है, और किसी का भाई किसी का जान का डायरेक्टर के बारे में तो आपको पता ही है, कितने बड़े बड़े हिट्स दिए, कितने बड़े बड़े ब्लॉकबस्टर दिए हैं। तो किसी का भाई किसी का जान से सिर्फ सलमान खान पर ही होप रख सकते हैं, और किसी के होप रखना मतलब किसी से होप रखना मतलब खुद को ही निराशा देने वाली बात हो जाएगी। तो पता नहीं किसी का भाई किसी का जान का क्या होगा, लेकिन बंगाल से बिलोंग करता हूँ भाई, दिल से Bengali हूँ, और jeet दा को फुल सपोर्ट करूँगा भाई इस बार तो मैं, क्योंकि भाई उस बंदे ने करके दिखा दिया, उस बंदे ने करके दिखा दिया। पता है Bengali film industry इतने दिनों से इतना पीछे क्यों था, मैं आपको एक स्टोरी बताता हूँ। मैं जब वीएफएक्स की पढ़ाई कर रहा था, मैं कॉलेज के बाद वीएफएक्स इंडस्ट्री में घुस गया था और मतलब एनिमेशन वगैरह टू डी एनिमेशन के इंडस्ट्री में, वीएफएक्स इंडस्ट्री में पूरा घुस गया था। तो मैं जहाँ पे पढ़ाई कर रहा था तो वहाँ पे मेरे जो डायरेक्टर थे उस इंस्टीट्यूट के, तो उनके उनका एक छोटा सा ऑफिस भी था। तो बेसिकली वो बाहर के काम ज़्यादा करते थे, यानी कि हॉलीवुड फिल्म्स के छोटे मोटे काम ज़्यादा करते थे और बॉलीवुड के भी करते थे, लेकिन हॉलीवुड के काम ज़्यादा लेते थे वो, मतलब छोटे मोटे जो भी काम थे, क्योंकि ऑफिस भी उनका छोटा था, मैन पावर उतना ज़्यादा नहीं था, तो छोटे छोटे काम करते थे। तो वहाँ पे एक बार एक bengali film industry का एक प्रोड्यूसर आया, बोला कि हमें एक वी एफ एक्स शॉट चाहिए और वो कुछ शायद जादू टाइप का कुछ करना चाहते थे, जादू के टाइप का कुछ करना चाहते थे, मतलब वो जो कोई मिल गया वाला जादू था, तो वैसा एलियन टाइप का कुछ करना चाहते थे। लेकिन आ, फिर पूरा सीन बताया उसको कि ऐसा ऐसा चाहिए हमें। प्रोड्यूसर प्रोड्यूसर ने हमारे डायरेक्टर को बताया कि ऐसा ऐसा सीन चाहिए, ऐसा ऐसा चाहिए। तो डायरेक्टर ने पूरे टीम के साथ बैठ के मीटिंग वीटिंग किया। मीटिंग वीटिंग करने के बाद आ, उन्होंने बोला कि हाँ ये हम कर देंगे, कोई बात नहीं है। लेकिन आ, तो फिर प्रोड्यूसर ने पूछा कि बजट कितना होगा, इस पूरे सीन का बजट कितना होगा। तो मेरे सर ने बोला कि, या डायरेक्टर साहब ने बोला कि पंद्रह से सोलह लाख दस मिनट का सीन के लिए हम चार्ज करेंगे, आपको जैसा आउटपुट आप चाह रहे हो वैसा ही आउटपुट आपको मिलेगा। तो आपको एक सीन के लिए, मतलब दस या पंद्रह मिनट का सीन था, तो उसके लिए दस से पंद्रह लाख, मतलब सॉरी पंद्रह से सोलह लाख तक का बजट हो जाएगा, आराम से चल जाएगा। फिर प्रोड्यूसर ने मेरे डायरेक्टर साहब से बोला कि यार तुम जो बजट दे रहे हो उसमें हम पंद्रह सोलह पिक्चर बना लेंगे। तो सोचो अगर मतलब किस हाल पे था हमारा bengali film industry, मतलब प्रोड्यूसर लोग सिर्फ पैसे कमाने के लिए मूवी बनाते थे, मूवी बनाने के लिए मतलब पैसा नहीं लगाते थे, सिर्फ पैसे कमाने के लिए मूवी बनाते थे। लेकिन jeet और कुछ कुछ बहुत सारे एक्टर्स हैं, कुछ कुछ प्रोड्यूसर्स हैं, कुछ कुछ डायरेक्टर्स हैं जो कि सच में पैसे लगाते हैं एक अच्छी फिल्म बनाने के लिए, और jeet उनमें से एक है, jeet भाई उनमें से एक है। तो उनकी मेहनत रंग लाई और ये हम सारे जितने भी jeet के फैंस हैं कोलकाता में, वो सब चाहते थे कि भाई तुम Hindi सिनेमा में क्यों नहीं जाते, तुम Hindi सिनेमा में क्यों नहीं जाते। तो उन्होंने बताया था कि मैं bengali film industry को एक Hindi के जगह पे लेके जाऊंगा, एक ऐसा दिन आएगा, और उसने वो करके दिखा दिया। बहुत खुश हूँ। और chengiz भाई पासा पलट देगा bengali film industry का, मैं ये दावे के साथ कह सकता हूँ, पासा पलट देगा। अब ऑलरेडी पलट चुका है, बस रिलीज होने की देरी है और ट्रेलर आ जाएगा ना, जब ट्रेलर आएगा, सिर्फ एक मतलब 59 सेकंड्स का टीजर आया है और एक गाना आया है, अभी ट्रेलर बाकी है।
तो ट्रेलर जब आएगा ना मेरे भाई, होश उड़ जाएगा आप लोगों का। उस बंदे का स्वैग देख के ना होश उड़ जाएगा। उसे ऐसे ही हम टॉली मतलब Bengali क्रूज नहीं कहते उसको, ठीक है। वो दिखने में जितना स्मार्ट है, उसमें एटीट्यूड भी भर भर के है। मतलब जो भी कैरेक्टर वो निभाता है ना, एकदम स्वैग के साथ भाई, एटीट्यूड के साथ। किंग सच में है, मतलब bengali film industry का वो किंग है, सच में है भाई, सच में है। और वो bengali film industry, commercial bengali film industry को कहाँ पहुंचाएगा, आप मतलब आज लिख लो मेरी बात को, आप मान लो भाई, एक दिन देखोगे कि bengali film industry मतलब 200-300 करोड़ बजट की मूवी में काम करेगी। ये मैं दावे के साथ कह सकता हूँ। ये jeet दा ने शुरुआत किया है और jeet दा ही करेंगे जो करने, जो करना है। तो मैं तो फुल, फुल ऑन आशा रखता हूँ कि फुल ऑन सपोर्ट है मेरा, अम, chengiz के लिए। मैं तो आशा करता हूँ कि ये 200 करोड़ तो मिनिमम बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करेगा ही करेगा, मतलब अनडाउटेडली करेगा, अनडाउटेडली। और ट्रेलर आने के बाद आप लोगों को पता चली जाएगा कि वो बंदा क्या चीज़ है। तो तब तक के लिए ट्रेलर का वेट तो मैं कब से कर रहा हूँ और शायद आप लोगों भी कर रहे होंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ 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 चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आप कोई भी अपडेट मिस ना करें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए chengiz.